असलावनेकूम आज हम लेम प्लाव बना रहे हैं उसके जो जो चीजे हमें चाहिए वो यह है जीरा एक चमज सुखा हुआ दनिया एक चमज करीपता तीन अदद ब्लेक कार्डिमन साथ अदद ग्रीन कार्डिमन साथ अदद लॉंग साथ अदद ब्लेक पैपर हजब जरूरत चिली फ्लेक्स वन स्पून तिंक सॉल्ट हाफ स्पून चाइनी सॉल्ट हाफ स्पून स्टार इनीज यह मेरे पास है फुल वन बंजा दैस का और गरम मसाला जब यह हम डम करेंगे उसकी उपर डालेंगे वन स्पून लैम हाफ के जी अल्रेडी बॉयल हो चुका है राइस 3 कप्स और चैनना हमारे पास वन केन वन कप इसमें जाएगा कुकिंग ओल कुकिंग ओल आप अपने हजब ज़रूरत भी उसकर सकते हैं किसी को ज्यादा अच्छा लगता है किसको कम अच्छा लगता है तीन टमाटर वन टीस्पून दिया है मैंने जिंजर गालिक पेस्ट और तेन ग्रीन चिली ग्रीन चिली बी जिसको ज्यादा अच्छी लगती है वो ज्यादा डाल सकता है जिसको कम अच्छी लगती है वो कम डाल सकता है इसमें यह सारी चीज़ा जाएंगी हमारे पास वे हैं अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं बनाना श्रू करते हैं सिब से अब ले लेते हैं एक पॉट जिसमें ये तेल चला जाएगा तब उसमें हमें ग्रीमी खिली तर लेंगे और सबसे तहले हम जे खड़े मसाली होंके वो डालेंगे सिनिमन अब यह लिखें यहां पर यह सारा हो चुकर मसाली अब हम इसमें लाव लेंगे तो माटर और अब गरलिक अब आप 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 तो माटर बिल्कुल गल्ज है उसके बाद हम इसमें डालेंगे बाकी मसालेंगे अब हमस्पार के बाकी मसालेंगे ये प्रविए लुट निख्ने भी हमारे पास जारे थारे कि लिख्ने भी हमारे पास जारे पास जारे 2-3 मिलर तक भूनेंगे, क्रिस्ट में हम डालेंगे गोर्ट इसको हम तीन मेंड तक धांप लेंगे, अब हम इसको मिक्स करेंगे, इलो चिल लगे नाब इस मिडाल देंगे चलना और साथ दूप मेवा मेवा दो में तक इसको धांप लेंगे इसको ची तरीके से मिक्स कर लेंगे अब क्यूंकि तीन कप चावल थे इसमें अब छे कप पानी जाएगा, इसमें में मिक्स पानी और मिक्स उसमें साथ गिफनी मिक्स करके डाल दूए इसको अब उबाल लेंगे इसको अब उबाल लेंगे इसमें उबाल आ चुकी है अब हम इसमें पानी इसका चावल का मैंने गिरा दिया है अब यह सार इसमें डाल देंगे इसको मिक्स कर देंगे हलके से इसमें चमच हिलाना है ताकि चावल ना तूटें और साथ में ही इसका नमक पी आप टेस्ट कर लेंगे यहां पर अगर और चाहिए तो आप और डाल सकते हैं अब इसमें बबल जाना शुरू हो चुकी है क्योंकि थोड़ा सा कम थे इसमें हाफ ती स्पूम में और डाल रही हूं अब जब यह बॉइल होना शुरू हो चाहिए उसके बाद हम इसकी पर क्लिंग फाइल लगा के इसको हल्की आच पे कर देंगे कर देंगे इस तरह से मैंने इसकी पर क्लिंग फाइल लगा लिए इसकी पर यह धकन देखें और कोई भारी चीज़ आप इसकी पर लग दें इसकी पर देती हूं 20 मिनट तक इसको आप हलकी आँच पे पकने देंगे अब इसका मैं फाइनल लुक आपको दिखा रही हूं 20 मिनट के बाद यह देखें हर चावल बिलकुल अलग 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 है इसको अराम से अब हम मिक्स कर लेंगे इसको जरूर बनाएए यह कि रहना आपको अच्छ लगेगा मेरी वीडियो को देखें शेयर करें लाइक करें ठेंक यूँ झाल, यह झाल, बिलकुल अलग है नवीडियो बिलकुल अलग अलग है इसक्षा मेरी वीडियो चावला है